श्रीशिवायनमस्तूभ्यम, हर हर महादेव। ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश से चल रही तीसरे दिन की श्री नवनिधि शिवमहापुराण कथा समाप्त हो चुकी है और कथा के दौरान गुरुजी ने बहुत ही सुंदर सुंदर उपाय और पत्र पढ़े हैं। अगर आपने किसी भी कारणवश आज की कथा नहीं सुनी है तो इस छोटे से वीडियो के माध्यम से आपको आज की कथा के पत्र के सारे उपाय संक्षिप्त में समझ सकते हैं कि कौन से उपाय से किनकी ज़िंदगी बदल गई है। तो चलिए सबसे पहला पत्र हम लोग समझते हैं कि जब सबसे पहला पत्र आया था सुबोध जी का आया था, जो कि गौतम बुद्ध नगर नोएडा से पत्र लिखे थे। उन्होंने पत्र में लिखा था कि उनकी बेटी का दिल्ली पुलिस में नंबर आ गया था। जब दौड़ की तारीख आई, यानी जब फिजिकल होता है वहाँ पे जब दौड़ने की तारीख आई तो दो दिन पहले उनके पैर में मोच आ गया, तो वो दौड़ नहीं पाया और बहुत परेशान हो गए थे। सारे पेपर निकल गए थे लेकिन वो फिजिकल में नहीं निकल पाए। बेटा और माँ दोनों पशुपति व्रत करता था, लेकिन बेटा ने बोला कि माँ हमने पशुपति व्रत किया है लेकिन हमें फल नहीं दिया महादेव ने। माँ ने बोला तुम चिंता मत करो, फिर से तैयारी करो, महादेव जरूर अच्छा करेंगे। बेटा और माँ दोनों फिर से पशुपति व्रत किया और महादेव की दया से फिर से एक बार दरोगा की नौकरी आई। उन्होंने उसका फॉर्म भर दिया अपने माँ से आदेश लेके। उसके बाद महादेव की दया से उनका पशुपति व्रत भी चल रहा था और आज सीतापुर में उनका ट्रेनिंग चल रहा था। तो ये सब महादेव की कृपा है कि महादेव ने कुछ आप लोगों के लिए अच्छा सोच रखा होगा, जिसके कारण हो सकता है कि इन्हें पहले वाली नौकरी नॉर्मल पुलिस की नौकरी थी उसमें नहीं हो कि इन्हें दरोगा यानी कि बड़ी पोस्ट की नौकरी मिल गई। दूसरा पत्र आया हुआ था रामकिशोर जी का, पत्नी माया जी का, जो कि ग्वालियर से पत्र लेके आए हुए। तो उन्होंने पत्र में लिखा था कि चेस्ट में कैंसर हो गया था पत्नी को, डॉक्टर ने ऑपरेशन करने के लिए बोला, ऑपरेशन भी हो गया, फिर भी पूरे तरह से सही नहीं हो पाया। फिर उन्होंने सीहोर से रुद्राक्ष मंगवाया और जल पिलाना शुरू किया। इसी बीच उन्हें पैरालिसिस का अटैक भी हो गया, दो बार पैरालिसिस का अटैक हो गया। वो बिस्तर बिस्तर पर से उठ भी नहीं पा रही थी। डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि आपको जिनसे इनको मिलवाना है मिला दीजिए, क्योंकि हम कोई गारंटी नहीं ले सकते हैं। ग्यारह फरवरी दो हज़ार तेईस को डॉक्टर ने इस चीज़ की इन्हें बता दिया। उसके बाद इन्होंने महादेव से बहुत ज़्यादा प्रार्थना की और जब उन्होंने रुद्राक्ष वाला जल और बेलपत्र देना उसे शुरू कर दिया। उसके बाद जब सीटी स्कैन करवाने के लिए गया तो पंद्रह मिनट के बाद ही जो भी नॉर्मल रिपोर्ट थी सारे रिपोर्ट नॉर्मल आना शुरू हो गया। तो सब महादेव की कृपा है, अगर विश्वास है तो सब कुछ संभव है। अगर आप वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तीसरा जो पत्र आया हुआ था वो पत्र था लोकेश कुरा जी का। उनकी माता का नाम था रेणु गुप्ता, जो कि मोतिहारी बिहार से पत्र लेके आई थी। वो कथा स्थल पे भी आई थी, कथा पंडाल में भी आई हुई थी भगवान से भेंट करने के लिए, भगवान को भोग लगाने के लिए। तो उन्होंने पत्र में लिखा था कि बारहवीं की परीक्षा की तैयारी कर रहा था। उसके बाद उसका मित्र आदर्श ने उन्हें एक वीडियो भेजा जिसमें कि गुरुजी ने बताया था कि अगर आपको परीक्षा में उत्तीर्ण होना है, अच्छे मार्क्स चाहिए तो महादेव के ऊपर से बेलपत्री में शहद लगा के चिपका देना और जो भी आपकी तैयारी है, तैयारी में कभी भी कोई भी कसर नहीं होनी चाहिए, आप मेहनत करते रहिए। वो बच्चा लोकेश कुमार पूरा मेहनत करते रहता था और जब जब वो बारहवीं की परीक्षा देने के लिए गया, सारे सब्जेक्ट देने के लिए गए, तो महादेव के ऊपर एक बेलपत्र शहद चिपकाना शुरू कर दिया। सारे दोस्त उसके देखते थे, हंसते रहते थे, लेकिन उन्होंने ये अपने महादेव पे विश्वास रखा और महादेव की दया से जब उनका रिजल्ट आया, पंचानवे परसेंट रिजल्ट लेके आए बच्चा।
चौथा पत्र आया हुआ था स्मृति जी का, स्मृति अग्निहोत्री जो का जो कि हथरस से पत्र लेके लिखी। तो उन्होंने पत्र में लिखा था कि मेरी बेटी 2018 में लोको पायलट का टेस्ट दिया था, लेकिन रिजल्ट नहीं आया था। बेटी बहुत परेशान हो गई थी, लॉकडाउन भी लग गया और रिजल्ट नहीं आ पाया। फिर दूसरी बार उन्होंने तैयारी की, हार नहीं मानी कि हमें फिर से तैयारी करना है। आ, उसके बाद भी उनका रिजल्ट नहीं हो पाया। उसके बाद फिर उन्होंने 2019 में गुरुजी की कथा सुनी थी आस्था चैनल पे। उसके बाद उन्होंने बोला कि जब हम एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे तब बेलपत्री और शहद लगा के जाएंगे महादेव के ऊपर। उसके बाद उन्होंने माँ और बेटी दोनों ने पशुपतिनाथ का व्रत भी शुरू किया और फिर एग्ज़ाम देने के लिए गई और महादेव के दया से अभी उनकी छत्तीसगढ़ में लोको पायलट की सीट पे वो विराजमान है। पांचवा पत्र आया हुआ था गाजियाबाद से। उन्होंने पत्र में अपना नाम गुप्त रखा था, भोली की बेटी लिखकर उन्होंने पत्र भेजा था। उस पत्र में लिखा था कि उनकी माँ को सांस की बीमारी थी, डॉक्टर से भी दिखाया लेकिन आराम नहीं हो पाया। फिर उन्होंने पीपल का पत्ता वाला उपाय किया, थोड़ा सा सुधार हुआ मगर फिर से सोरायसिस की बीमारी हो गई। डॉक्टर ने बोला कि यह बीमारी जब तक आप जिंदा हो तब तक ही रहेगी, जब मरने के बाद भी मतलब ये बीमारी ठीक हो सकती है, उससे पहले इसका कोई इलाज नहीं है। उसकी माँ ने सीहोर से रुद्राक्ष वाला रुद्राक्ष मंगवाया और उसका जल पीना शुरू किया। महादेव की दया से आज वह पूर्ण तरह से ठीक हो चुकी है। उनके घर में उसके पिताजी इस चीज़ को मानते नहीं थे, लेकिन जब से उनकी माँ ठीक हुई है तब से वो भी महादेव को एक लोटा जल चढ़ाने के लिए जाते हैं। तो ये सब महादेव की कृपा है। कमेंट में ज़रूर लिखिएगा हर हर महादेव। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।